नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों आइए आज के कच्चे कर्मचारियों जुड़ी कुछ खबरों को फटाफट जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं साथियों, आज अंबाला शहर से ग्रामीण चौकीदारों ने कर्मचारी भविष्य निधि में लाभ देने पर सीएम का जताया आभार। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को पता होगा हरियाणा सरकार ने घोषणा की थी कि ग्रामीण चौकीदारों को पीएफ का लाभ दिया जाएगा, तो इसी को लेकर यहाँ पर धन्यवाद जताया है ग्रामीण चौकीदारों ने। हरियाणा सरकार द्वारा ग्रामीण चौकीदारों को कर्मचारी भविष्य निधि में लाभ देने के लिए अधिसूचना जारी करने पर प्रदेश के समस्त ग्रामीण चौकीदारों ने खुशी जताई है। ग्रामीण चौकीदार सभा के प्रदेश उपाध्यक्ष अंबाला शहर के जिला अध्यक्ष हरजिंदर सिंह ने बताया कि प्रदेश की भाजपा व जजपा सरकार ने ग्रामीण चौकीदारों की बहुत पुरानी मांग का दोस्तों यहाँ पर एक तरह से समर्थन किया और उसको पूरा किया है। तो प्रदेश के ग्रामीण चौकीदारों को जो है कर्मचारी भविष्य निधि में लाभ मिलने पर उनकी सामाजिक सुरक्षा दोस्तों सुनिश्चित हो सकेगी और उनका भविष्य उज्जवल हो सकेगा, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है। तो कर्मचारी से जो ग्रामीण चौकीदार हैं दोस्तों वो यहाँ पर खुश नजर आ रहे हैं। इसके बाद अगली खबर देख लीजिए, यहाँ पर महेंद्रगढ़ कनीना से ये है ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटरों को पाँच माह से नहीं मिला है वेतन, एसडीएम को सौंपा है ज्ञापन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर दोस्तों परेशान है सैलरी को लेकर। तो ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर यूनियन ने दोस्तों यहाँ पर मीटिंग की और साथ में अपना ज्ञापन लेकर यहाँ पर पहुंच गए एसडीएम साहब के पास और अपनी मांगों को उठाया है कि किस तरह से इनको पाँच महीने की सैलरी नहीं दी जा रही है। इसकी वजह से यहाँ पर दोस्तों इनको घर चलाना मुश्किल हो गया है आज के महंगाई के ज़माने में। तो एसडीएम सुरेंद्र सिंह जी को इन्होंने यहाँ पर ज्ञापन सौंपा है अपनी मांगों को लेकर और सैलरी बढ़ाने को लेकर, और जो, जो ट्यूबवेल ऑपरेटर हैं इनका जो जोखिम भरा काम होता है उसके लिए इन्होंने यहाँ पर भत्ता वगैरह लागू करने की भी बात बोली है कि वो भी इनके लिए दोस्तों जारी किया जाए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए हांसी से खबर है, टिपर चालकों का धरना अट्ठाईसवें दिन भी जारी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हांसी से दोस्तों यहाँ पर जो खबर है इसके अनुसार पाँच माह पूर्व हटाए गए टिपर चालकों का पुनः बहाल किए जाने के लिए यहाँ पर दोस्तों नगर परिषद कार्यालय के बाहर कर्मचारी बैठे हुए हैं। यहाँ पर बता दें कि कौशल रोजगार निगम में दोस्तों नाम रजिस्ट्रेशन करवाने की बारी आई थी, जिसमें से 27 टिपर चालकों में से दोस्तों यहाँ पर 20 टिपर चालकों को 17 अगस्त को योग्यता पूरी न होने के नाम पर इनको हटा दिया गया, जबकि कर्मचारियों का कहना है कि नोटिस में टिपर चालकों को हटाने की कोई बात नहीं की गई थी। यानी कि रजिस्ट्रेशन करते समय क्वालिफिकेशन दोस्तों शायद योग्यता है जो वो बीच में आ गई और कर्मचारियों को यहाँ पर हटा दिया गया। अब हटा दिया गया ये एक अलग बात है, लेकिन यहाँ पर इनका चार महीने का दोस्तों चार महीने का बीत जाने के बाद भी यहाँ पर इनको तीन महीने का जो है बकाया पीएफ और साथ में वेतन भी नहीं मिला है। ये गलत बात, सबसे बड़ी बात तो ये है, अगर नौकरी चले गई, अगर इनकी योग्यता में कोई कमी थी, लेकिन दोस्तों इन्होंने जो काम किया था न तो उसका तीन महीने का वेतन मिल रहा है और न ही पीएफ मिल रहा है। ये सबसे बड़ी गलत बात है। कम से कम वो तो पूरा कर ही सकते थे जो है अधिकारी थे, जो भी डिपार्टमेंट थे, जिसकी भी ड्यूटी थी। जींद भास्कर से देख लीजिए, यहाँ पर कर्मचारी हितों के लिए संघर्ष जारी रहेगा। महानिदेशक स्वास्थ्य सेवाओं के साथ हुई है मीटिंग। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बहु जो है उद्देश्य स्वास्थ्य कर्मचारियों की मांगों को लेकर यहाँ पर दोस्तों मीटिंग हुई है कर्मचारियों की अपने अधिकारियों के साथ, और इन्होंने यहाँ पर बताया है मीटिंग के बाद कर्मचारी यहाँ पर आश्वस्त नजर आए और उन्होंने यहाँ पर बताया कि इन्हें ठोस आश्वासन दिया गया है, इनकी मांगों पर विचार विमर्श किया जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हांसी बरवाला भास्कर से है, फर्जी तबादला आदेश देकर ज्वाइनिंग की बिजली निगम में ड्यूटी और छह पर केस दर्ज। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कुछ आउटसोर्सिंग कर्मचारियों का मैटर है, कुछ आउटसोर्सिंग कर्मचारियों की ज्वाइनिंग करवाई गई, फिर उनको दोस्तों ट्रांसफर भी करवाया गया, आउटसोर्सिंग पर कर्मचारी लगाए गए कुछ फर्जी तरीके से। तो इस तरह के यहाँ पर कुछ एक मामला सामने आया है, अभी इस पर जाँच बैठ गई है, क्या कुछ होगा वो आगे अपडेट करेंगे आप लोगों को। तो इस तरह के काम से कोशिश करनी चाहिए बचे कर्मचारी भाई फर्जी तरीके से यहाँ पर जो ज्वाइनिंग करवाई गई और बाद में अब ये चीज़ें सामने आ रही हैं, पुलिस केस यहाँ पर हो गया है। कैथल भास्कर से देख लीजिए, यहाँ पर H S E B worker union ने मांगों को लेकर अधिकारियों के खिलाफ किया है रोष प्रदर्शन। तो राजीव गांधी विद्युत सदन पिहोवा चौक पर पांचवें दिन की है नारेबाजी। तो कर्मचारी यहाँ पर परेशान है अपने अधिकारियों से। यहाँ पर बता दें, केंद्रीय परिषद में चेयरमैन इकबाल चंदाना ने बिजली मंत्री व निगम प्रबंधन को कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने और सभी कर्मचारियों को कैशलेस मेडिकल सुविधा देने की भी मांग उठाई है। तो कर्मचारी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं पाँच दिन से। इसके बाद कैथल भास्कर से देख लीजिए, यहाँ पर डोर टू डोर कूड़ा उठाने का टेंडर प्राइवेट फर्म को देने का विरोध, हाईकोर्ट पहुंची टिपर चालक यूनियन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर टिपर चालक यूनियन हाईकोर्ट पहुंच गई है इस मामले को लेकर। इन कर्मचारियों का कहना है कि कौशल रोजगार निगम के माध्यम से ही कर्मचारी रखे जाए, न कि किसी प्राइवेट कंपनी को ठेका दिया जाए। वैसे तो कर्मचारी ठीक ही कह रहे हैं, जब कर्मचारियों की ज़रूरत है, सरकार ने एक बना दिया है भाई कर्मचारी यहाँ से आप ले सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट बेस के कर्मचारी ले सकते हो, भाई कौशल रोजगार निगम से डिमांड कर सकते हो, तो वहाँ से क्यों डिमांड नहीं कर रही है यहाँ पर जो है, जो यहाँ पर थानेसर नगर पालिका है जो, तो उसको कर्मचारियों की डिमांड रखनी चाहिए कौशल रोजगार निगम के पास, ताकि एक्सपीरियंस जिन्होंने रजिस्ट्रेशन वहाँ पर करवा रखा है उस पोस्ट के कैंडिडेटों को वहाँ से लिया जा सके और अच्छे से सारी चीज़ें चल सके। तो दोबारा से किसी प्राइवेट कंपनी को टेंडर देना वैसे तो जायज़ कहीं से भी नज़र नहीं आ रहा, जब सरकार ने एक प्रबंध कर दिया है, कौशल रोजगार निगम बना दिया है। तो इसी का विरोध यहाँ पर कर्मचारी कर रहे हैं कि किसी प्राइवेट कंपनी को ये ठेका न दिया जाए, कौशल रोजगार निगम से कर्मचारी लिए जाएँ। कैथल भास्कर से देख लीजिए, यहाँ पर सफाई दरोगा पर कर्मचारियों की हाजिरी न लगाने का आरोप। तो यहाँ पर कर्मचारी परेशान है अपने सफाई दरोगा से। देखिए इस तरह की परेशानियाँ बहुत जगह पर देखने को मिलती हैं। बताया गया कि कोई कर्मचारी है जैसे यहाँ पर कि वो ड्यूटी पर भी आ रहा है कि पेरोल का कर्मचारी, ठीक है, निरंतर ड्यूटी पर आ रहा है, लेकिन उसकी हाजिरी नहीं लगाई जा रही है। कुछ कर्मचारी छुट्टी लेना चाहते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशन देने के बाद भी छुट्टी नहीं लगाई जाती। तो इस तरह से यहाँ पर शोषण कर्मचारियों का हो रहा है और कर्मचारी अगर आवाज़ उठाते हैं तो उन्हें धमकाया जाता है, ऐसा यहाँ पर कर्मचारियों का कहना है। तो कर्मचारियों को यहाँ पर जो सुविधाएं हैं वो नहीं दी जा रही हैं। एरियर के लिए भी कर्मचारी कई बार बोल चुके हैं, वो भी इन्हें नहीं मिल रहा है, जिस वजह से कर्मचारी यहाँ पर आवाज़ उठाने को मजबूर हैं। और इनसे इनका यहाँ पर आरोप है कर्मचारियों का, नगर पालिका सफाई कर्मचारियों का, कि इनसे बेगार ली जाती है। तो दोस्तों आज की मेरे ख्याल से ये सारी की सारी कवर हो चुकी हैं जो भी खबरें थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कर्मचारियों जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.